महरास्ट के बदलापूर कांड में आरोपी अक्षय का सोमवार को पुलिस ने एंकाउंटर कर दिया देश साल के अक्षय पर एक स्कूल में दो बच्चियों का यौन उत्पीडन करने का आरोप था पुलिस के मताबिक तलोजा जेल से बदलापूर ले जाते समय अक्षय ने पुलिस की रिवॉलवर छीन ली और आरोपी ने पुलिस टीम पर कई राउंड फाइरिंग की थी जिसमें पुलिस अधिकारी भी घायल हुए हैं पुलिस ने भी जवाबी कारवाई की और अक्षय की मौत सीनियर इंस्पेक्टर संजय शुन्दे की गोली से हुई संजय शिंदे की गिंती तेज तरार अपसरों में होती है जो अपराधियों की बाल की खाल निकालते हैं इंस्पेक्टर संजय शिंदे एंकाउंटर स्पेसलिस्ट प्रदीप शर्मा की टीम का हिस्सा भी रह चुके हैं प्रदीप शर्मा की टीम नहीं 2017 में अंडर वर्ल डॉन दाउद इबराहिम के भाई इकबाल कासकर को पकड़ा था इस इंकाउंटर में शामिल और आरोपी अक्षे को गोली मारने वाले पुलिस इंस्पेक्टर का बयान भी सामने आया है मैं ड्राइवर के बगल में बैठा था और आरोपी अक्षे और कॉंस्टेबल पीछे बैटे थे मुझे असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर निलेश मोरे का फोन आया जिसने बताया कि आरोपी अक्षे शिंदे उन्हें गाली दे रहा है और पूछ रहा है कि उसे क्यों और कहां ले जाया जा रहा है उस समय हम शिलफाटा रोट पर थे और मैं तलोजा जेल से निकला था मैंने गाड़ी रोकी और उतर कर आरोपी और अन्य अधिकारियों के साथ बैठ गया ताकि उन्हें शान्त कर सकूँ शाम करीब 6 बच कर 15 मिनट पर जब हम मुंबरा बाइपास पर पहुँच है तो आरोपी अक्षे ने पुलिस अधिकारी निलेश मोरे से पिस्टल छीन ली मोरे ने उसे रोकने की कोशिश की उसी समय पिस्टल लोड हो गई और एक राउंट फायर हो गया जिसमें मोरे घायल हो गया और उसकी जान में गोली लग गई और वे वैन में ही गिर गया इसके बाद आरोपी ने मुझे और गाड़ी में मौजूद अन्य अधिकारियों को गमकाया और कहा कि वैं हमें भी मार देगा और उसने दो गोलियां चलाई आत्म रक्षा में मैंने और मेरे साथी ने गोली चलाई जिससे वैं घायल हो गया और वैन में ही गिर गया इसके बाद हमने उसे काबू कर लिया पुलिस इंस्पेक्टर संजय श्रिंदे के अनुसार वैन में कुल चार राउंड फायर हुए हैं आरोपी अक्षा ने एक गोली चलाई जो पुलिस अधिकारी निलेश मोरे को लगी फिर दो राउंड और फायर किये जो दूसरे पुलिस वालों को नहीं लगे इसके बाद आरोपी अक्षा में एक गोली उन्होंने अक्षा पर चलाई कुल चार राउंड फायर किये गये और सभी खोके को पुलिस ने वैन से बरामत कर लिये हैं घटना के बाद आरोपी अक्षा को कालवा इस्तित एक अस्पताल ले जाया गया जहां उसने दम तोड़ दिया वहीं ठक रहा है इसके लिए महिलाओं ने पुलीस का अभार भी प्रकट किया है आईए जानते हैं कि क्या है बदलापूर कांड महरास्ट के बदलापूर में महच चार साल की दो मासुम बच्चीयों ने स्कूल के अंदर वो सब सहा जिसका उन्हें शायद मतलब तक नहीं पता हो वो भी स्कूल जाने के नाम से डरी हुई है जिसके बाद माता पिता को कुछ शक हुआ दोनों बच्चीयों के पेरेंट्स ने उन्हें लेकर डॉक्टर के पास पहुचे डॉक्टर ने बच्चीयों का चेकप किया तो हैरान कर देने वाली हकीकत सामने आई जिसमें पता चल को के दोरान इस्थानी रेलवे स्टेशन पर पत्राओ भी किया गया आपको बता दे कि इस मामले में SIT भी जाच कर रही है